जब हमें तकदीर बनानी होती है तो कौन-कौन सी बातों का उसमें योगदान होता है। जैसे आप देखो कि इस दुनिया में कोई भी इवेंट होता है, कोई कर्म होता है, तो उसमें एक फैक्टर काम नहीं करता, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, बहुत सारे कारण होते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं जो उस घटना के लिए, उस इवेंट के लिए ज़िम्मेवार होती हैं। जैसे मान लीजिए कोई खेती करता है, फसल उगाता है, तो सिर्फ ज़मीन की क्वालिटी हो तो फसल अच्छी नहीं हो जाएगी, सिर्फ बीज अच्छा हो तो भी नहीं चलेगा, सिर्फ पानी या धूप ठीक मिले उससे भी नहीं होगा। लेकिन जब ये सारी बातें इकट्ठी आती हैं तो फिर दिखाई क्या देता है, फसल बहुत अच्छी हुई। तो ऐसे ही शिव बाबा हमें कहते हैं कि इस समय समय का भी महत्व है, पुरुषार्थ का भी महत्व है, परमात्मा का भी महत्व है और तकदीर का भी महत्व है, है ना। कई बार व्यक्ति कहता है समय आ गया तो फिर सब ठीक हो जाएगा, पर सिर्फ समय आ जाए तो भी कर्म ना करें तो नहीं होगा, सिर्फ कर्म करें समय नहीं आया है तो भी नहीं होगा। और परमात्मा का भी इस सारे कर्म में महत्व क्या है या तकदीर क्या है और उसका क्या महत्व है, ये बात आज हम थोड़ा समझेंगे। तो चार बातें हैं, समय, भाग्य, भगवान और कर्म। ठीक है, तो पहली चीज़ समय को समझते हैं। तो जब परमात्मा आते हैं, शिव बाबा धरा पर आते हैं, तो वो हमें चारों बातों का ज्ञान देते हैं। अपना भी ज्ञान देते हैं, परमात्मा का, समय का भी ज्ञान देते हैं, भाग्य का भी ज्ञान देते हैं और कर्म का भी ज्ञान देते हैं। तो उसी ज्ञान के आधार से हम आज ये चारों बातों को समझेंगे। तो पहली चीज़ है समय का ज्ञान। तो बाबा हमें बताते हैं कि ये जो सृष्टि चक्र है, सृष्टि चक्र का चित्र सबने देखा है, है ना? कोर्स में सृष्टि चक्र का चित्र सबने देखा है और उसकी समझानी भी ली है। तो वो जो सृष्टि चक्र का चित्र है वो समय का चित्र है।
तो बाबा हमें कहते हैं ये जो पूरा चक्र है, ये समय का चक्र, इसमें चार युग होते हैं और इन चार युगों में पहले दो युग को हम कहते हैं सुख धाम। वो सुख का समय है, है ना, वो सुख का समय है, उसको कहा जाता है प्रालब्ध का युग। प्रालब्ध का युग माना उस समय भाग्य बना हुआ है, उस समय हर आत्मा जो है वो सतो प्रधान है। सतो प्रधान माना अपनी हाईएस्ट प्योरिटी की स्टेज में। और क्योंकि आत्मा सतो प्रधान है तो उसका शरीर, प्रकृति, संबंध सब उसको बेस्ट क्वालिटी के मिलते हैं। और जब आत्मा भी सुख स्वरूप सतो प्रधान है और सब कुछ परफेक्ट है तो वहाँ क्या होता, सुख होता है। तो तन, मन, धन, संबंध चारों का सुख दो युगों तक चलता है, सतयुग और त्रेता युग। फिर बाबा कहते समय आता है द्वापर युग का, और जब द्वापर युग आता है तो विकारों की प्रवेशता होती है। और जब विकारों की प्रवेशता होती है तो धीरे-धीरे आत्मा जो है वो अपने गुण शक्तियाँ खोने लगती है, है ना, या कहें कि गुण शक्तियाँ खोने लगती हैं तो विकारों की प्रवेशता होती है। तो जैसे आधा चक्र पूरा होता है, तो कल भी समझाया था ना कि energy in motion depletes itself, आत्मा पुनर्जन्म लेते लेते शक्तिहीन हो जाती है, तो फिर उसके अंदर विकारों की प्रवेशता होती है। फिर दो युगों तक हम हर कर्म विकार के अधीन होकर करते हैं। हम संबंध भी निभाते हैं तो मोह से निभाते हैं, काम भी करते हैं, वह जॉब पे जाते हैं, पैसा कमाते हैं तो लोभ से करते हैं, कुछ बनते हैं, कुछ करते हैं तो उसमें ईगो रखते हैं, देह अभिमान में आते हैं। तो ये सारे संस्कार चलते हैं दो युगों तक, और इन संस्कारों के कारण दुख भी बहुत होता है, है ना। तो ये जो विकार और दुख का कनेक्शन है, जब जैसे बीज और फल का कनेक्शन होता है ना, तो जब भी कोई कर्म विकार से किया जाता है, विकारी मोटिवेशन से किया जाता है, तो उससे दुख होगा। जब हम मोह में होते हैं तो बीज क्या है, हम इनका करेंगे और ये हमारा करेंगे, तो तभी उस बीज से दुख होता है जब वो हमारा नहीं करते। तो इस प्रकार से दुख क्यों होता? क्योंकि विकारी कर्म होते। तो ये दो युगों तक चलता है, वो उसका समय है।
उसके बाद जब संगम युग आता है, जब कलयुग अंत आता है, तो शिव बाबा आते हैं। अब जब शिव बाबा आते हैं तो शिव बाबा हमें क्या देते हैं? ज्ञान। जब तक हमारे पास ज्ञान नहीं है तो हम नए कर्म नहीं कर सकते, है ना। हम वही करेंगे जो हम करते थे। जब तक हमें समय का ज्ञान नहीं मिला, जब तक हमें विकारों का ज्ञान नहीं मिला, जब तक हमें आत्मा की नेचुरल क्वालिटी का ज्ञान नहीं मिला, बाबा का ज्ञान नहीं मिला, तो नेचुरल है नए कर्मों के लिए नया ज्ञान चाहिए। तो जब तक शिव बाबा नहीं आते तब तक हमें नया ज्ञान नहीं मिलता। तो इसीलिए, और शिव बाबा कब आते? अपने समय पर। शिव बाबा ऐसा नहीं कि जब चाहें तब आ जाए, तो जब उनका समय होता है, बाबा हमें कहते हैं मैं भी समय के बंधन में बांधा हुआ हूँ, है ना। जब मेरा, जब काल चक्र पूरा हो और संगम युग आए तभी जाकर मैं आता हूँ। और जब समय आता है तो भगवान आते हैं। पहले समय पहुँचता है, काल चक्र संगम युग पर पहुँचता है, तब भगवान आते हैं, तब शिव बाबा परम धाम से आते। जब तक समय ना हो वो नहीं आ सकते, और परम धाम से वो हमें नहीं सिखा सकते, उनको आकर सिखाना होता है। तो समय का और भगवान का कनेक्शन है। और फिर जब शिव बाबा आते हैं तो हम क्या सोचते थे कि जब भगवान आएंगे तो भगवान हमें क्या करेंगे, जो भी हमारी मनोकामनाएं हैं तथास्तु तथास्तु करेंगे और वो मनोकामनाएं हमारी पूरी हो जाएंगी। हम तो यही सोचते थे ना, भगवान आएंगे तो एक जादू की छड़ी लेकर आएंगे और हम अपनी लिस्ट बना कर रखेंगे और वो कहेंगे तथास्तु और वो सारी पूरी हो जाएगी। लेकिन बाबा हमें कहते मेरा और तुम्हारा मुख्य संबंध क्या है? मैं बाप, टीचर और सतगुरु हूँ। मैं बाप, टीचर और सतगुरु हूँ। क्योंकि मैं पिता हूँ तो मैं तुम्हारे दुख के समय तुम्हें सुख में ले जाने के लिए आता हूँ। जो तुमने वर्षा गवा दिया है, जो तुमने अपनी जायदाद गवा दी, जो सुख की दुनिया खो दी, उसको वापस देने के लिए आता हूँ पिता के रूप में। और मेरा मुख्य और एक कर्तव्य मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ। तो जब तक बाबा नहीं आते तो हमें ज्ञान या पढ़ाई नहीं मिलती, है ना। और बिना इस ज्ञान के हम दुख से सुख में नहीं जा सकते। तो पहली बात है, समय आता है तो भगवान आते हैं। और फिर बाबा हमें क्या सिखाते हैं? कर्मों का ज्ञान। तो बाबा हमें सिखाते हैं कि कर्मों के ज्ञान में सबसे पहली चीज़ है कि अब तुम समझो सबसे श्रेष्ठ कर्म है शिव बाबा को याद करके पवित्र बनना। क्योंकि कर्म का भी जो कनेक्शन होता है वो समय की पुकार के साथ होता है। तो बाबा हमें कहते हैं अब इस सृष्टि को और तुम्हें सबसे ज़्यादा आवश्यकता किसकी है? पवित्रता की। क्योंकि इस सृष्टि का ये हाल ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि सब पतित बन गए हैं। तो सबसे पहले तुम्हें पवित्र बनना है और पवित्र बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? पवित्रता के सागर को याद करना पड़ेगा। क्योंकि नियम कहता है जिसको हम याद करते हैं हम उसके जैसे बनते हैं। तो शिव बाबा हमें आकर ज्ञान देते हैं श्रेष्ठ कर्मों का, याद का कर्म, पवित्रता का कर्म, है ना, स्वदर्शन चक्र फिराने का कर्म, कि अपनी बुद्धि में याद करो कि तुम एक बीज रूप ज्योति बिंदु आत्मा हो, तुम सतयुगी आत्मा हो। जो जो तुम याद करोगे ना वो याद आता जाएगा, वो संस्कार इमर्ज होते जाएंगे। जैसे आप देखो कि जब जीवन में दुख मिला तो उस दुख की घड़ी को याद करते हैं तो कौन सा संस्कार इमर्ज होता है? दुख का संस्कार। ऐसे जब हम याद करते हैं कि हम तो परमधाम में कैसे थे, जैसे एक बीज होता है ना, जैसे कुछ नहीं चाहिए, बिल्कुल कंप्लीट, बाबा के साथ बाप समान स्थिति, एकदम बीज की तरह बैठे थे और जैसे शांति पवित्रता में फुल आत्मा, तो उस स्थिति में अपने आप को लेकर जाओ और वहाँ एकाग्र होंगे तो वो जो बीज रूप आत्मा के मौलिक संस्कार हैं वो जागृत होंगे। फिर जब चक्र में आए तो दो युगों तक हम कैसे थे? संपूर्ण पवित्र सतोप्रधान आत्मा और बहुत पवित्र सतोप्रधान शरीर, संबंध हारमोनी के, प्रकृति परफेक्ट, बोल मीठे, चाल चलन देवताई, उनको भी याद करने से हमारे सतोप्रधान संस्कार जागृत होंगे, दैवी गुण जागृत होंगे। तो बाबा कहते बार बार ये कर्म करो याद का। बाबा कहते बाप और वर्षे को, घर को याद करो। वर्षा माना सतयुग, तो बाबा को याद करो, सतयुग को याद करो और अपने घर को याद करो। तो जब हम ये याद का कर्म करते हैं, जब हम पवित्र बनने का कर्म करते हैं, तो बाबा कहते हैं ये नया कर्म है जो बाबा हमें सिखाते हैं। और तीसरा कर्म बाबा हमें क्या सिखाते हैं कि सब कुछ करना ट्रस्टी बनकर, है ना, निमित्त बनकर। जैसे बच्चों को संभालते हैं, घर में, है ना, चीज़ें करते हैं, काम करते हैं, या कारोबार करते हैं, या बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, सब कुछ करते वक्त क्या सोचना है कि हम ये ईश्वरीय सेवा कर रहे हैं, तो कोई एक्सपेक्टेशन से या कोई अटैचमेंट से कोई काम ना करना, लेकिन अपने को निमित्त समझकर कार्य करना, अपने को एक इंस्ट्रूमेंट परमात्मा का समझकर कार्य करना, मैं और मेरेपन से फ्री होकर कार्य करना। तो ये नया कर्म हमारे बाबा सिखाते हैं। आप देखो दुनिया में तो हम हमेशा सोचते थे कि कर्म कैसे किए जाते हैं, कर्म हाथों से किए जाते हैं, लेकिन बाबा हमें बताते हैं कि तुम सारे दिन सबसे मुख्य कर्म क्या करते हो, याद का कर्म। तुम्हें पता भी नहीं चलता, तुम सारे दिन जिसको भी याद करते हो उसकी याद से तुम्हारे आत्मा की स्थिति बदलती जाती है। या थॉट क्रिएट करने का कर्म है ना, याद का कर्म, संकल्प का कर्म, बोल का कर्म, ये सारे कर्मों को तो हम पहले सोचते भी नहीं थे ये कर्म है। तो बाबा हमें इन सारी चीज़ों पर अटेंशन दिलाते हैं और सिखाते हैं कि अब हमें नए कर्म क्या करने हैं। तो बाबा हमें कहते हैं समय का भी महत्व है। आपने दुनिया में सुना है ना, समय से पहले और किस्मत से ज़्यादा किसी को नहीं मिलता है ना। तो समय जब तक ना आए तब तक भगवान नहीं आते, जब तक समय ना आए, बाबा ना आए, तब तक हमें विकारों का, गुण का अंतर ही नहीं पता, हमें श्रेष्ठ कर्म करने आते ही नहीं, तो हम पहले कैसे करेंगे। आप तो पहले यही सोचते थे ना, डरना और चिंता करना विकर्म नहीं है, वो तो हमारा धर्म है, है ना। तो हम तो पहले जानते ही नहीं थे कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार या भय, ईर्ष्या, द्वेष, आलस्य, घृणा कोई विकर्म बनाते हैं। तो अब बाबा हमें इन सारी बातों का ज्ञान देते हैं, है ना। अब चौथी जो और एक इम्पोर्टेंट बात है वो है तकदीर या भाग्य। अब तकदीर या भाग्य क्या है? तो हर एक आत्मा के अंदर एक रिकॉर्डिंग है, राइट। हर एक आत्मा के अंदर एक रिकॉर्डिंग है और जब समय आता है और हम बाबा की मुरली सुनते हैं और बाबा हमें कर्म सिखलाते हैं, तो वो जो रिकॉर्डिंग है अंदर की, उस पर जैसे प्रेशर पड़ता है, वो ट्रिगर होती है, है ना। तो उसको हम भाग्य कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक स्कूल में पढ़ते हैं, उस स्कूल में एक क्लास में पचास बच्चे पढ़ते हैं, सेम क्लास में सब बैठते हैं, लेकिन सबको अलग-अलग समझ में आता है। किसी को पूरी बात समझ में आती है, किसी को कम समझ में आती है। तो क्या कहते हैं, इसकी तो तकदीर ऐसी ही है, है ना। तो समझ आना, देखो सब समझाने वाला आना, ये है ड्रामा की बात और बाबा की बात।
लेकिन जब समझाने वाला आ जाता है तो हमें कितना समझ में आता है वो तकदीर की बात है। और हर एक सेम क्लास में बैठते हैं, लेकिन हर एक को समझ एक जैसा नहीं आता, क्योंकि हर एक के पीछे के कर्मों के हिसाब से जो हमें बुद्धि मिली हुई है या जो समझ मिली हुई है वो अलग-अलग है। उसको हम कहते हैं तकदीर, क्योंकि व्यक्ति करेगा तो उतना ही ना जिसे उस जितना उसे समझ में आएगा, मतलब मैक्सिमम लिमिट। अगर पूरा भी कर दे, जितना समझा उतना भी करे, तो भी लिमिटेशन कहाँ आ जाती है समझ की, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं, जैसे देखो छोटी सी बात है, बाबा हमें कहते हैं रोज़ मुरली सुनो, ठीक है। अब जब पहली बार मुरली सुनते हैं तो मुरली ज़्यादा समझ में किसी को नहीं आती, लेकिन उसके बाद भी किसी को ये बात समझ में आती है कि नई चीज़ है तो धीरे-धीरे समझ आएगी, पर मुझे सुनना नहीं छोड़ना है। और किसी को लगता है कि अगर मुझे एक दिन में समझ में नहीं आई तो मैं दूसरे दिन सुनो ही ना। तो ये दोनों अंतर कहाँ से आता है? तकदीर से। वो जो हमने पीछे कर्म किए हैं और जिस आधार से आज हमारे संस्कार और बुद्धि बने हुए हैं, उसको हम कहते हैं तकदीर। क्योंकि जो समझ में ही नहीं आएगा वो तो करने की संभावना ही नहीं है, तो उसको कहते हैं तकदीर। और हर एक आत्मा की तकदीर अलग-अलग है। जैसे आप देखो कि आ, जैसे कहते हैं ना केमिकल एक्सपेरिमेंट होता है, तो केमिकल एक्सपेरिमेंट में एक कैटलिस्ट यूज़ हो रहा है। कैटलिस्ट जो उस एक्सपेरिमेंट को ला रहा है, लेकिन वो कैटलिस्ट का रोल क्या है? बस जो उस केमिकल के अंदर है उसके हिसाब से उस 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 क्वालिटी को बाहर लाए, है ना। ऐसा नहीं कि वो उस केमिकल को कुछ बना देता है, लेकिन जो उस केमिकल का गुण है वो बाहर आता है उस कैटलिस्ट के कारण। तो बाबा भी कहते हैं हम सब आत्मा जो है, हम सब के अंदर अलग-अलग रिकॉर्डिंग है। और जब समय आता है और बाबा आते हैं तो बाबा जब हमें ज्ञान देते हैं, समझाते हैं, तो हमारे अंदर जो समझ जो छिपी हुई है वो बाहर आती है। और जितनी हमारे अंदर समझ है उतनी ही बाहर आएगी, उससे ज़्यादा नहीं आएगी। तो ये है तकदीर जो हर एक आत्मा की अलग-अलग है, ठीक है। और हमें एज्यूम क्या करना है? एज्यूम हमें करना है कि हमारी तकदीर सबसे अच्छी है, क्योंकि अभी किसी को पता नहीं है कि किसकी तकदीर क्या है <laughs> उसका फैसला अंत में होगा, है ना। तो हमें समझ कर चलना है मेरी तकदीर सबसे ऊंची है और मुझे जो भी समझ में आता है वही उतना सत्य है, ठीक है।
अब चौथी बात है ये पुरुषार्थ, जो सबसे जिस पर जोर दिया जाता है, क्योंकि ना समय हमारे कंट्रोल में है, ना बाबा कब आएंगे वो हमारे कंट्रोल में है, ना ये हमारे कंट्रोल में है कि बाबा तो आ गए पर हम बाबा से कब मिले या बाबा ने जो हमें समझाया वो हमें कितना समझ में आया, वो सब हमारे कंट्रोल में नहीं है। लेकिन हमारे कंट्रोल में एक चीज़ है, जितना हमें समझ में आया उसे करना, उसे कर्म में लाना, उसको कहते हैं पुरुषार्थ, है ना। क्योंकि कोई बात समझ में आ भी गई तो भी सोचना, बोलना और करना या जानना, मानना और चलना, उन तीनों में अंतर ना हो। जो हम जानते हैं वो ही हम करें, उसको कहते हैं एफर्ट। क्योंकि हमारी तकदीर अनुसार हमें जो करना है वो हम करेंगे, लेकिन क्योंकि वो तकदीर अभी दबी हुई है, है ना, मर्ज रूप में है, तो उसको इमर्ज करने में या उसको कर्मों में लाने में थोड़ी मेहनत लगती है। तो बाबा हमें कहते हैं, इसको कहते हैं पुरुषार्थ। और मैं हमेशा ये बात क्लास में कहती हूँ कि हमारे जीवन में एक ही मेहनत है, और वो मेहनत क्या है? जो हमें समझ में आया बाबा की मुरली से, उसको हम कर्मों में लाएं। अपने आप को रोज़ सुबह उठकर एक प्रश्न हमें पूछना होता है, मुझे क्या समझ में आ रहा है और मैं क्या कर रहा हूँ। जो समझ में आया क्या मैं उसे कर्मों में ला रहा हूँ? क्योंकि बाकी चीज़ों पर तो मेरा कंट्रोल ही नहीं है, समझ आया ही नहीं तो कहाँ से करेंगे, है ना। लेकिन जो समझ में आया वो कर रहे हैं या नहीं, वो अपने को प्रश्न पूछना है। तो बाबा हमें कहते हैं, जब आप ये समझ और कर्म का बैलेंस बनाते जाते हैं, पुरुषार्थ करते जाते हैं, तो ड्रामा प्रमाण, तकदीर प्रमाण, जो आपकी हाईएस्ट स्टेज है, जो आपको बनना है, जो आपका सतयुगी पद था जिस पर आप थे, अगर आप पिछले कल्प में राजा थे तो आप राजा बन जाएंगे, प्रजा थे तो प्रजा बन जाएंगे, लेकिन वो जो थे वो फिर से बनेंगे अगर जितना समझ में आया उसको करते चले जाएंगे। तो बाबा हमें कहते हैं कि ड्रामा जो है, ड्रामा प्रमाण या समय के चक्र के अनुसार ही बाबा का आना होता है। समय से पहले बाबा नहीं आते, और बाबा आते हैं तो बाबा के हम बनकर कितना बाबा को सुनते हैं, समझते हैं, वो सारा हमारी तकदीर पर है। और जब हमारी तकदीर ऊंची होती है तो अपने आप ही हमें अटेंशन रहता है कि हम बाबा के बने, बाबा की श्रीमत सुने, कर्म सीखें और उनको कर्मों में लाएं।
तो ऊंची तकदीर की निशानी क्या है कि हमें हमेशा ये दिल होगी, है ना। हमारी बुद्धि अगर अच्छी है, हमारी सबसे तकदीर की निशानी क्या है? बुद्धि, है ना। बाकी चीज़ें तकदीर की निशानी नहीं है, बाकी चीज़ें तो टेम्पररी हैं, चेंजेबल हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी तकदीर की निशानी है वो है बुद्धि। तो अगर मेरी बुद्धि इतनी अच्छी है कि वो बुद्धि मुझे प्रेरित करती है कि रोज़ मुरली सुने, क्लास सुने और उस क्लास में पॉइंट्स को सुनकर अटेंशन देकर उनको कर्मों में लाएं, तो इसका मतलब मेरी तकदीर ऊंची है। किस किस की तकदीर ऊंची है? हाथ उठाना, है ना। तकदीर ऊंची है ना, जिनको समझ में आता है यही तकदीर की निशानी है। तकदीर की निशानी ज्योतिष के पास जाके हाथ दिखाने से नहीं पता चलती <laughs> है ना। देखो, मुझे अभी कोई पीछे कह रहा था कि हम तो जाते हैं और ज्योतिष के पास हाथ दिखाते हैं या पास्ट लाइफ रिग्रेशन कराते हैं, तो आप लोग तकदीर बता सकते हो? तो मैंने कहा बताएंगे एक महीने के बाद। अगर आप रोज़ आते हैं और आपको इतनी अक्ल है <laughs> कि हमें रोज़ पढ़ना है, रोज़ बनना है, और अगर आप थोड़ा-थोड़ा कदम बढ़ाकर परिवर्तन कर रहे हैं तो इसका मतलब आपकी तकदीर अच्छी है। क्योंकि तकदीर तो कर्मों से बनती है और कर्म सिखाने वाला भाग्य विधाता जब आता है तो उसको पहचान लें और उस भाग्य विधाता का हाथ पकड़कर उसकी मत पर चलें, यही है सबसे बड़ी तकदीर की निशानी। तो बाबा कहते हैं जब ऊंची तकदीर होती है तो फिर अटेंशन जाता है पढ़ने पर, अटेंशन जाता है कि बाबा हमें कहते हैं याद करो बाबा को, तो याद करें। अटेंशन जाता है कि बाबा कहते हैं पवित्र बनो, तो फटाफट पवित्रता के चॉइसेस लेने लगते हैं, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं ये है तकदीर की निशानी। और फिर थोड़ा एफर्ट तो लगता है, क्योंकि ये जो हमारे, जो हमें समझ में आता है वो करने में बीच में क्या विघ्न पड़ते हैं, हमारे पुराने संस्कार। तो वो जो पुराने संस्कार हैं वो बीच में बहुत बाधा करेंगे। आपको समझ में आ गया कि चार बजे अमृत वेला जो है उठेंगे तो हमारी तकदीर बनेगी, बाबा को याद करेंगे तो हमारे विकर्म विनाश होंगे। लेकिन जब आप उठने लगेंगे तो क्या होगा? हाँ, माया मौसी कहेगी सो जा सो जा, क्या फ़र्क पड़ता है, चार बजे पाँच बजे कोई अंतर नहीं है। और वैसे भी ठंड में तो चार बजे वाला माहौल पाँच बजे भी होता है, ज़्यादातर सोते ही रहते हैं, तो, तो पाँच बजे भी करेगा ना, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बाबा हमें कहते हैं इसीलिए जो माया बीच में आती है, जो पुराने संस्कार आलस्य के, है ना, भय के या फिर विकारों के, काम के, क्रोध के, ये सारी बातें बीच में आएंगी जब हम अपनी समझ को कर्मों में लाना चाहेंगे। जैसे आज बाबा ने कहा बहुत मीठा बनो, तो हमने सोचा कि अच्छा सुबह से लेकर आज हर एक से मीठा व्यवहार, मीठे बोल बोलेंगे। लेकिन फिर क्या होता, वो जो क्रोध का संस्कार है या जजमेंट का संस्कार है या राइट रॉन्ग का संस्कार है, है ना, कि इनके साथ कौन मीठा बोलेगा, खाली उल्टी बातें करते हैं ये तो, है ना। तो फिर वो जो संस्कार है वो जजमेंट का, राइट रॉन्ग का या क्रोध का, वो बीच में आएगा। तो पुरुषार्थ क्या है कि जो भी बातें बीच में आती हैं, चाहे वो परिस्थितियों के रूप में आती हैं, चाहे वो पुराने संस्कार स्वभाव के रूप में आती हैं, उन सारी बातों को पार करके हम अपनी समझ को कर्मों में ला सकें, और उसके लिए एफर्ट लगता है। और बाबा कहते हैं उसमें डिटर्मिनेशन चाहिए, हमें दृढ़ता चाहिए, और बाबा की याद में रहेंगे। क्योंकि अगर हमारा बुद्धि योग उस कर्म करने वाले के साथ लगा हुआ है तो नेचुरल है कि उसका उल्टा कर्म मुझसे उल्टा कर्म कराएगा। लेकिन अगर हम कर्म करते हुए बाबा की याद में हैं तो बाबा का ज्ञान प्यार शक्ति मेरे से सुलटा कर्म कराएगा। तो पुरुषार्थ भी क्या है कि हम कर्म योगी बनकर कर्म में आए, हम कर्म करते भी बुद्धि योग उससे ना रखें जिसके प्रति कर्म कर रहे हैं, पर उस करण करावन हार के साथ बुद्धि योग रखें जो हमसे कर्म करा रहा है, है ना। तो जिस अगर करण करावन हार से बुद्धि योग रखेंगे तो कर्म श्रेष्ठ होंगे। जैसे मान लीजिए आप किसी को अच्छी बात सुना रहे हैं, कुछ उसकी उन्नति की बात सुना रहे हैं, और वो आपके मुंह पर ही बड़े बड़ा बड़ा मुंह खोल कर उबासियां मार रहा है, है ना, ऐसा होता है ना, वो बड़े <laughs> बड़ा मुंह खोल कर उबासी ले रहा है, है ना। तो आपके अंदर फिर संकल्प ना चले कि क्या मैं ठीक नहीं सुना रहा, या ये बोर तो नहीं हो रहे, या इनको इंटरेस्ट ही नहीं है तो क्यों सुनाए, ये वाले संकल्प ना चले। और आपका अगर टाइम फ्री है तो फिर भी आप उनको दो अच्छी बातें सुना सकें। उसके लिए आपको ध्यान क्या रखना होगा कि आपकी बुद्धि की तार उससे ना जुड़ी हो, लेकिन उससे जुड़ी हो, उस बाबा से जिसने आपको ये आदेश दिया है कि आप इसे ये ज्ञान सुनाओ। तो बाबा हमें कहते इसीलिए पुरुषार्थ है कि हम हर कर्म करते कर्म योगी रहकर बाबा की याद में बाबा के डायरेक्शन पर कर्म करें, और पवित्रता और बाकी जो अपने जो गुण हैं उन बातों को इमर्ज कर कर रखें। तो ये बाबा हमें सिखाते हैं कि ड्रामा का भी महत्व है, ड्रामा को भी समझना पड़ता है, और ड्रामा को समझने से जो बाबा ने हमें सृष्टि चक्र का चित्र समझाया उसमें मुख्य बात क्या है समझने की, ये छोटा सा विंडो खुला है, संगम युग बहुत छोटा है और तकदीर बनाने वाला बाबा बहुत थोड़ी देर के लिए आया है।
कितनी देर के लिए, है ना? कहते हैं एवरेज सौ साल का संगम युग, उसमें भी मेजॉरिटी तो बीत गया, हम तो आए ही अंत में हैं, तो हमारे पास कितना समय बचा है? बहुत थोड़ा। तो बाबा हमें कहते हैं समय को पहचानो कि भाग्य बनाने वाला भाग्य विधाता थोड़ी देर के लिए आया है, तो वो जो सिखा रहा है उस पर पूरा अटेंशन देकर अब हमें अपना भाग्य बना लेना है। तो जिसको समय की पहचान होती है ना, वो फिर इस चक्कर में नहीं रहता कि मुझे ये मना करते हैं और मुझे ऑफिस से टाइम नहीं मिलता और मुझे ये नहीं मिलता। वो ये समझते हैं कि अभी मेरी प्रायोरिटी क्या है। जो आत्मा चौरासी जन्मों से चक्र लगाते लगाते पतित और विकारी बन गई है, उस आत्मा को पवित्र बनने का एक छोटा सा अवसर मिला है, उस अवसर को मुझे कार्य में लगाना है, है ना। और बाबा आज बहुत अच्छी बात कहते हैं कि आत्मा ने तो चौरासी जन्म लिए हैं, है ना। आज आप देखो जिन माता पिता भाई बहन के चक्कर में या युगल बच्चों के चक्कर में हम रहते हैं कि ये मना करते हैं, वो मना करते हैं, या इनको पसंद नहीं है, उनको पसंद नहीं है, कई बार ऐसा कहते हैं ना। तो बाबा कहते हैं ऐसे युगल और माता पिता आपको कितने मिले? चौरासी। <laughs> आज अगर वो सारे चौरासी माता पिता सामने खड़े हो जाए, है ना, तो पहचान भी नहीं पाएंगे कि इस वाले कौन से हैं, <laughs> क्योंकि इतने सारे हैं, है ना। तो बाबा कहते हैं इतने चौरासी माता पिता, चौरासी युगल, चौरासी बच्चे मिले, अब उनके चक्कर में नहीं रहो जो इतने सारे मिले। एक पिता भाग्य विधाता एक बार मिलता है। अभी इन सब के चक्कर में नहीं पड़ना, इनके साथ रहना है, इनके प्रति कर्म भी करना है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी निभानी है। लेकिन अब हमें चक्कर या फिक्र सिर्फ एक बात की है, वो किसकी? कि मुझे पतित से पावन बनना है। और दूसरी कौन सी फिक्र हमें होनी चाहिए कि हम जब ये शरीर छोड़ें तो खुशी खुशी से छोड़ें, है ना। शरीर खुशी खुशी से कैसे छोड़ेंगे? जब मालूम हो कि ये शरीर जब छोड़ेंगे तो कौन सा शरीर मिलने वाला है? नया वस्त्र, सतयुगी सतो प्रधान चमकता चोला, जिसको कहते हैं, क्या कहते हैं, कंचन काया वाला शरीर। तो बाबा कहते हैं जिस आत्मा को निश्चय हो जाता है कि मैं आत्मा चौरासीवें जन्म में हूँ और अब भाग्य विधाता से मुझे अपना भाग्य बनाना है, वो तो इस दुनिया में रहते भी बाकी किसी बात की फिक्र में नहीं रहती। फिक्र उसको एक ही है कि मैं पावन बनूं। और दूसरा, उस आत्मा को शरीर छोड़ने में कभी ऐसा नहीं होगा कि दुख से शरीर छोड़ें। क्यों? क्योंकि उसको मालूम है ये तो पुराना चोला छोड़ेंगे और जो नया चोला मेरा इंतज़ार कर रहा है वो तो बहुत सुंदर सतयुगी चोला है। आप विचार करो, अगर आप किसी दुकान में जाते हैं कपड़े खरीदने और वहाँ पर आप पुराना कपड़ा पहन कर गए हैं और वहाँ आप चेंज कर कर देखते हैं नई ड्रेस, तो जब नई ड्रेस पहन लेते हैं तो चिंता भी नहीं होती कि पुरानी वाली पैक की कि नहीं की, <laughs> क्योंकि पुरानी वाले से तो दिल ही हट जाती है। तो बाबा कहते हैं ऐसे जिसको निश्चय हो जाता है कि मेरा जो नया शरीर है, नया वस्त्र है, वो मेरा इंतज़ार कर रहा है, वो इतना सुंदर देवताई चोला है, तो उसको इस पुराने शरीर को छोड़ने में दुख नहीं होता। तो ये दो बातों का अब हमें पुरुषार्थ करना है। एक, शरीर दुख से ना छूटे, शरीर खुशी खुशी छूटे, और दूसरा हम पावन बने। और बाबा हमें एक और बात जो आज अंडरलाइन कराते हैं वो ये कि हमें हमेशा चेक करना है कि हमारी खुशी की अवस्था कैसी है। क्योंकि आप विचार करो, हम कह तो रहे हैं कि ये वो समय है जब समय, भाग्य और भगवान तीनों मेरे फेवर में हैं और मेरी तकदीर बनाने की बेला आई है, लेकिन ये अगर मुझे निश्चय है तो उसकी निशानी क्या दिखाई देनी चाहिए? अपने खुशी या नशा और वो जो हर्षित मुख चेहरा, अगर वो दिखाई नहीं देता तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारे निश्चय में कमी है, है ना। और कल जो है आप लोग सुबह सभी साढ़े सात बजे कोशिश करेंगे जुड़ने की। शाम की भी क्लास होगी, लेकिन अगर जुड़ सकें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि साढ़े सात बजे कल जो क्लास होगी उसके पश्चात आठ बीस पर प्यारे बाबा को भोग स्वीकार कराएंगे। तो सभी अपना, है ना, नहा धो के साढ़े सात बजे क्लास करें और फिर बाबा को भोग भी वीडियो ऑन करके अच्छी स्थिति में, जैसे हम भोग लगाएंगे वतन में ले जाकर, तो आप भी साथ साथ भोग लगाने के लिए जाएं। तो ये आप ध्यान रखना। और जो दिल्ली एनसीआर में है वो प्रस्तुत हो, फिज़िकली भी आकर बैठे भोग के समय, तो ये आप कल के लिए ध्यान रखना। और जो मिस कर जाएंगे या नहीं कर पाएंगे या ऑफिस जाना है या कोई ऐसी बात है, तो शाम को भी क्लास होगी। ऐसा नहीं है कि शाम को क्लास नहीं होगी, लेकिन रिकमेंडेड है कि सतगुरुवार को हम थोड़ा बाबा के सामने भोग में उपस्थित हो। तो इसके साथ ओम शांति।